सरकार की नक्सल पुनर्वास नीति से प्रभावित होकर मोहला मानपुर अम्बागढ़ चौकी पुलिस के समक्ष तीन माओवादियों ने भरमार बंदूक के साथ आत्मसमर्पण कर दिया है। पुलिस अधीक्षक रत्ना सिंह ने बताया कि आत्मसमर्पित नक्सलियों को शासन की पुनर्वास नीति का लाभ दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि नक्सल उन्मूलन के लिए ज़िले के अंदरूनी इलाकों में पुलिस द्वारा जगह जगह पर्चे लगाकर केंद्र और राज्य सरकार की नक्सल पुनर्वास नीति की जानकारी दी जा रही है, ताकि नक्सली समाज की मुख्यधारा से जुड़ने के लिए आत्मसमर्पण करने के लिए प्रेरित हों।
सरकार की तरफ से सभी जगह पे सभी जिलों में पुनर्वास की नीति इसका प्रचार प्रसार किया जा रहा है और जैसा आप जानते हैं कि जितने लोग सरेंडर करते हैं उनको फिर खतरा भी महसूस होता है तो उनको वापस जाने में भी डर लगता है। शायद ये कारण है कि फिर वो हमसे आके यहाँ पे जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं। लगातार पुलिस और प्रशासन अपनी तरफ से प्रयास कर रहा है कि अंदर अंदर क्षेत्रों में जाके लोगों की समस्याएँ सुन के उनका एक सोल्यूशन निकाल के कोशिश करके उनसे जुड़ने का, उनकी जो भी समस्याएँ हैं वो प्रशासन और सरकार से मिल के चलेंगे तो उनका सारा हल होगा। और जिनकी फैमिलीज हैं यहाँ पे जो अभी एक्टिव नक्सली हैं, हम सभी लोगों से अपील करते रहते हैं अपने पोस्टर्स के और उनसे मिल के भी कि वो सरेंडर करें और मुख्य धारा में वापस आ जाएं।
आत्मसमर्पण करने वाले माओवादियों में बीजापुर मिलिशिया कमांडर लखमा पल्ले, मिलिशिया सदस्य राजेश कुमार कोरमा और सोनूराम कडियाम शामिल है।